Hello and welcome everyone, hope you all are doing well. मैं हूँ Rimi. इस वीडियो पे आप देखेंगे एक बहुत खूबसूरत डिज़ाइन जिसको मैंने Kurti के बैक साइड पे किया है। बट आप इस डिज़ाइन को कोई भी blouse के बैक साइड पे कर सकते हैं या फिर आप इसको ड्रेस की कोई फ्रंट साइड पे भी कर सकते हैं और ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। So let's start.
यहाँ मैं Kurti के बैक साइड पे कर रही हूँ। तो सबसे पहले इसके नीचे मैंने एक कार्डबोर्ड रख दिया है। अब इसके एकदम सेंटर पे एक छोटी सी सर्कल करना है, तो मैं यहाँ, अ, कलर की जो बोतल आती है मैं उससे कर रही हूँ। अब अगर इससे थोड़ी बड़ी डिज़ाइन चाहते हैं, मतलब थोड़ी बड़ी सर्कल, तो आप कोई बड़ा साइज़ की कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। और पेंसिल से मार्क करें एकदम लाइट करके। सबसे अच्छा होता अगर ये प्लेट से मैंने पहले मार्क कर लेती और इसके सेंटर पे मैं करती तो एकदम मतलब ठीक होता। तो यहाँ थोड़ी सी गलती हो गई है <laughs> क्योंकि पहले मैंने वो छोटी वाली बनाई थी तो वो थोड़ी साइड पे हो गई है। तो कोई बात नहीं, मैंने कलर करके मैनेज कर रही हूँ। तो साइड पे कलर करके उसके बाद ये कलर को फिल करना है। आप अपने पसंद के कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। फेविक्रिल के फैब्रिक कलर या एक्रेलिक कलर कोई भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर सिर्फ फेविक्रिल नहीं, आप कैमल का भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छा है। और उसके साइड पे मैं, आ, इस तरीके से वाइट कलर से एक छोटी-छोटी लाइंस करना है। मैं यहाँ दो नंबर की राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ। और अगर आपके पास थ्री डी आउटलाइनर है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ गोल्डन येलो कलर यूज़ कर रही हूँ और फ्लैट ब्रश चार नंबर की फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ। बट अगर आप फ्लैट ब्रश से जो जो पहले पहले काम करते हैं, अ, तो फ्लैट ब्रश यूज़ करना थोड़ी सी मुश्किल होती है। आई I mean mean, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा मुश्किल, बट वो थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो कोई बात नहीं, आप राउंड ब्रश से भी इसको कर सकते हैं। पहले आउटलाइन बना लीजिए, उसके बाद अगर आपको लगे कलर, अ, मतलब अब आउटलाइन थोड़ी पतली बनाइए दो नंबर या ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश से, उसके बाद आप अंदर में कलर को फील कर सकते हैं। अब यहाँ मैं सेम, अ, ब्रश से मैं यहाँ ऑरेंज कलर यूज़ कर रही हूँ। तो ये फ्लैट ब्रश यूज़ करने के एक फ़ायदा है, देखिए एक बार में कलर इसके अंदर भी पूरे एकदम फिल हो जा रही है कलर। मुझे, अ, बाद में कलर भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये राउंड ब्रश से करते हैं तो साइड पे पहले आपको आउटलाइन करना पड़ता, उसके बाद आपको अंदर में कलर फील करना पड़ता। बट कोई बात नहीं, थोड़ा टाइम लगेगा। अगर आप फ्लैट ब्रश से यूज़ टू नहीं है तो आप राउंड ब्रश से काम कर सकते हैं। अब यहाँ जो छोटी-छोटी गैप है यहाँ मैं रेड कलर यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हमें एक बहुत ही कलरफुल और एक बहुत सुंदर डिज़ाइन चाहिए, इसलिए यहाँ मैं सोची थी वाइट करूँगी, बट वाइट यहाँ मैंने ट्राई करके भी देखा है, अच्छा नहीं लग रहा था।
अब यहाँ होगा। और एक मैंने यह पेंसिल से कोई मार्क नहीं किया है, आप आ, मार्क करके ही करें। अगर आप आई I mean mean, इधर उधर हो जाती है ना अगर आप मार्क नहीं करेंगे तो, इसलिए मैंने थोड़ी टाइम लेके लेके कर रही हूँ ताकि इधर उधर ना हो जाए। बट अगर आप हाथ से पेंट करते हैं तो इधर उधर थोड़ी सी हो जाती है, कोई बात नहीं है ऐसा। ये मशीन से तो नहीं करते हैं ना कि सब एकदम एकदम परफेक्ट हो, कोई भी लाइंस इधर उधर ना हो। हाथ से करना तो इधर उधर थोड़ी सी हो जाती है, बट इट्स ओके। और आ, इसके अंदर एक, एक क्रॉस, थोड़ी डायमंड शेप, इसको पता नहीं क्या बोलते हैं, क्रिस क्रॉस टाइप की। तो यहाँ मैंने ना एक छोटी सी गलती कर दिया, ये येलो के साथ मैंने मिक्स कर दिया है। एक्चुअली मैं आ, कुछ और सोच रही थी, तो सोचते सोचते आई मीन मेरी हिंदी थोड़ी ख़राब है तो <laughs> आपको शायद कैसा लगता होगा सोचते, मतलब मेरी उतना स्मूथ नहीं है हिंदी, इसलिए तो ये थोड़ी सी मेरी गलती हो गई है यहाँ। तो आप येलो के साथ मिक्स ना करें, ये गो आई मीन येलो के साथ ये वाइट मिक्स ना करें, मैं वही बोलना चाहती थी। तो यहाँ मैं पिंक कलर यूज़ कर रही हूँ इसके ऊपर, और सेम ब्रश, देखिए एक ही ब्रश से कितने सारे काम हो जाती है। मैं बहुत ज़्यादा ब्रश यूज़ नहीं करती हूँ। अगर आप पहली पहली बार काम करते हैं तो मैं आपको भी सजेस्ट करूँगी आप बहुत सारे ब्रश बिल्कुल ना खरीदें। एक ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश, एक दो नंबर राउंड ब्रश और एक चार नंबर फ्लैट ब्रश और एक छः नंबर फ्लैट ब्रश से आपके ऑलमोस्ट सारी काम हो जाएगी। एंड मेरे तो हो जाती है, मेरे बहुत सारे ब्रश है बट वो ऐसे ही पड़ा हुआ है, कभी-कभी काम होता है, ऐसा नहीं। और एक फ्लै फिलबर्ट ब्रश ले सकते हैं आप चार नंबर की, उससे ऑलमोस्ट सारे डेजी फ्लावर तो बन जाती है। तो ये आपको लगता है ये कौन सी टाइप की फ्लावर होगा, बट ये फ्लावर होगा, आप देखना बाद में। और आ, इस ड्रेस को मतलब आई इस डिज़ाइन को आप blouse के बैक साइड पे कर सकते हैं या फिर टॉप के कोई फ्रंट साइड पे भी कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। और आप किस टाइप की डिज़ाइन देखना पसंद करते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे वीडियो, लाइक ज़रूर कर देना। आपकी एक लाइक से काम करने की इंस्पिरेशन मिलती है। আর যদি তোমরা এইসব কুর্তির কাটিং স্টিচিংয়ের ভিডিও দেখতে চাও, আমার একটা চ্যানেল আছে বাংলাতে, সেটা তো তোমরা দেখতে পারো, ওইটা লিঙ্ক ডেসক্রিপশনে পেয়ে যাবে। আর বাঙালি হলে আমাকে বাংলাতে কমেন্ট করতে পারো, কি জানতে চাও আমাকে বলতে পারো, বাংলাতেই সব প্রশ্নের उत्तर देবো। तो यहाँ देख सकते हैं जैसे मैंने हमने एकदम पहले किया था ना, तो थोड़ी सी गैप था, तो यहाँ भी आपको पूरा कलर से फील नहीं करना है, आपको थोड़ी सी गैप रखना है ताकि एक मिक्स और मैच हो जाए। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना, तो इसको ज़रूर ट्राई करना। सारे फ्लावर के सेंटर पे इस तरीके से कर दीजिए। Thank you so much for watching. ये देखिए after complete. Thank you so much, take care, have a very very good day, bye.